ये सरकार द्वारा बहुत ही अच्छा निर्णय लिया गया है और मैं इसके लिए देश के यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी और गृह मंत्री अमित शाह जी को एक आम नागरिक होने के नाते धन्यवाद देना चाहता हूं, क्योंकि P F I का जो गतिविधियां हैं वो आतंकवादी गतिविधियां हैं, वो इस्लामिक संगठन के नाम पर लोगों में जिहाद फैलाकर देश को टुकड़े टुकड़े में करने का काम करते हैं और उनके द्वारा कई ऐसी घटनाएं की गई है जो एक आतंकवादी संगठन दर्शाता है, इसलिए उस पर बैन लगना बहुत ही ज़रूरी था।
P F I पर बैन बहुत देरी से लगा है, इसको बहुत पहले लग जाना चाहिए था। कई बार इनकी जांच हुई है और तमाम लोग तमाम राष्ट्र विरोधी गतिविधियों में पकड़े गए। उसके बाद भी जो पिछली सरकारें थी वो उस पर कोई कार्रवाई नहीं किया और जो ये कदम उठाया गया है बहुत सराहनीय है। और इस तरह से जो उनके और तमाम संगठन हैं जो राष्ट्र विरोधी गतिविधियों में हैं, उन पर भी बैन लगना चाहिए।
इस पर आप P F I को बैन करने का जो भारत सरकार का निर्णय था, इसकी जितनी सराहना की जाए कम है। इसको तो पहले ही बैन हो जाना चाहिए था। माननीय प्रधानमंत्री और जी के नेतृत्व में और माननीय अमित शाह जी के नेतृत्व में जो इसको बैन किया गया है, इसका P F I का जो तार जुड़े थे I S I संगठन से भी जुड़े थे। इसके पाँच सौ से छह सौ ऐसे खाते थे जिसमें विदेश से फंडिंग होती थी। ये कई लोगों का ऐसे कत्ल कर चुके हैं जिन जो वीडियो ऐसे थे जो I S I करता था, मार के वीडियो बनाता था। तो P F I का बैन करने का जो निर्णय है, जितनी तारीफ की जाए उतनी कम है। माननीय प्रधानमंत्री जी को, माननीय अमित शाह जी को इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
सरकार को ये कार्य बहुत पहले कर देना चाहिए था। इसके लिए मैं माननीय गृह मंत्री अमित शाह जी का और माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र भाई मोदी जी का इसका लिए मैं दिल से आभार व्यक्त करना चाहूँगा कि इन्होंने जो काम किया है P F I को प्रतिबंध लगाने का। P F I का जो पिछले कई वर्षों से रिश्ता रहा है वो कई आतंकवादी संगठनों से रहा है और इसके लिए इनको कदाचित माफ़ नहीं किया जा सकता है। ये देश की अखंडता और एकता के लिए काफ़ी समय से खतरा बने हुए थे और मेरा ये मानना है कि ज़्यादा से ज़्यादा इनके जो भी संगठन के लोग हैं उनको तत्काल प्रभाव से सरकार को इनको ट्रैक करना चाहिए, इनके अकाउंट्स को ब्लॉक करना चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा इनके ऊपर कड़ी से कड़ी सज़ा जो है उनको मिलनी चाहिए।
बहुत अच्छा काम किया सरकार ने। इस तरह के जो भी संगठन हैं, जो संगठन देश विरोधी गतिविधियों में लिप्त पाए जाएं, उनको सरकार के द्वारा बैन लगाना चाहिए।
P F I एक चरमपंथी संगठन है जो भारत में रह करके रह करके आतंकवाद और उग्रवाद फैलाने का काम करता है। ये सिमी का जो पुराना सिमी था उसी का एक मॉडिफाइड रूप है। जब सिमी ख़त्म किया गया दो हज़ार चार में, उसको सरकार ने ख़त्म किया, तो दो हज़ार छह में इन्हीं उन्हीं लोगों के उन्हीं सदस्यों द्वारा P F I की स्थापना की गई।
सरकार द्वारा पहले इसकी गहन जांच की गई। जांच में पाया गया कि इनके जो कनेक्शन है वो आतंक जैसे संगठन से कनेक्शन है इनके, और ये राष्ट्र विरोधी गतिविधियों में लिप्त थे और सरकार ने ये बहुत ही अच्छा कदम उठाया। इस पर मैं सरकार को बहुत बहुत बधाई देता हूँ।